मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ आधुनिक विज्ञान ने इसको दे दिया तो टीवी से बच्चों को दूर रखें ताकि उनके सोने की कमी ना आए टीवी देखने में आजकल बच्चे 11 वजे तक 12 वजे तक जगते हैं तो उनके नीद में कमी आती है नीद में अगर कमी आएगी तो कफ के असर में नीद अगर पूरी नहीं लेंगे तो फिर कफ बिगड़ेगा और ये बिगड़ा हुआ कफ बच्चों को चिर्चिड़ा बनाएगा चिर्चिड़ा बच्चों को अगर नीद पूरी नहीं लेंगे इसको ध्यान रखें तो उनमें चिर्चिड़ापन आएगा गुसा भी आएगा और चिर्चड़ापन और गुस्सा उन में है तो वो आपकी कोई बात नहीं मानेंगे आप उनको लाख अच्छी बात कहो वो मानेंगे ही नहीं क्योंकि शरीर को मस्तिश्क जो है निरंतिरत करता है मस्तिश्क कफ के प्रभाव में है कफ बिगड़ा हुआ है सुधरा हुआ नहीं है क्योंकि नीद पूरी नहीं ले रहे है तो ये तो संकट आने वाला है तो अक्सर घरों में ये समस्या में सुनता हूँ वो कहते राजी भाई बच्चे हमारी सुनते नहीं वो सुनेंगे तब तक नहीं जब तक नीद पूरी नहीं हो रही है आप उनकी नीत पूरी होने दीजे, 8 गंटे, 9 गंटे की, 10 गंटे की नीत पूरी, फिर देखिए वो कितने अच्छे से सुनते हैं, अब मैं आता हूँ जो आपने प्रशन किया, जब आदमी कफ के असर में होता है, कोई भी, बच्चा हो तो भी, बड़ा हो तो भी, कफ के अस और शेयर करें, और हाँ, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें